नमस्कार WKB News के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है अब रुप करते हैं आज की हेडलाइन्स पर नागपुर के लकरगंज में हुई लूट के 6,32,000 बरावत हवाला प्रकरन में M.I.D.C. में पुलीस ने दी दबिश मनपा और N.I.T. ने मेट्रो को नहीं दिये 755 करोण इंडोरा कॉटन मार्केट मेट्रो स्टेशन का काम रुका दिसम्बर तक पूरा करने का लक्षि और मनपा चुनाओ में तीन सदस्य प्रभाग पद्धती का कॉंग्रेस ने भी किया विरोध नाना पटोले ने कहा अब मुख्य मंत्री से नहीं करेंगे दुबारा बाद और अब खबरे विस्तार से नाकपूर के हवाला की नगडी लूटे जाने के प्रकरन में M.I.D.C. स्थित एकात्मा नगर में दबिश देकर 6,32,000 रुपई की बरामदगी की गई है कारवाई के दौरान बादल चंद्रवनशी तथा कुनाल साहू नामक संदिक दो को संबर की दोपहर लकडगंज में एहमदाबाद के हवाला व्यापारी कमलेश शाह के कर्मियों से चाकू की नोक पर 21,30,000 रुपई लूट लिये गए थे इस प्रकरण में अब तक व्यांकटेश उर्फ गोलु कोहाड उमेश सोनकुष्रे तथा रूपलाल लिलहारे को गिरफतार किया गया है MIDC पुलीस को एकातपता नगर निवासी कुनाल साहु के पास लूटी गई राशी का बड़ा हिस्सा रखे जाने का पता चला इसके आधार पर P.I. उमेश बेसर कर दीपक लबडे की अगवाई की कुनाल के घर पर दबीश दी तलाशी लेने पर 6,32,000 रुपए तथा एक्टिवा मिल गई कुनाल ने पूचताच करने पर अंकित डोगाडे द्वारा रुपए तथा एक्टिवा रखना बताया अंकित अपहरन और फाइरिंग के प्रकरन में लिप्त है वह मंगलवार सुबह एक साथी के साथ अंकित के घर आया उसने अंकित को रुपए और एक्टिवा संभालने को कहा नगदी और एक्टिवा सौब कर साथी के साथ लौट गया पुलीस को अंकित के कुनाल से पहले बादल चंद्रवन्शी के घर भी जाने का पता चला है जबकि देर रात तक पुलीस इस मामले को सुलजाने में लगी पड़ी थी इसकी जानकारी सूत्रों द्वारा प्राप्त हुई है सीताबर्डी इंटरचेंज टूग आटोमोटिव चौक और सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापती नगर के सभी मेट्रो स्टेशनों पर जहां काम चल रहा है वही इंटरा और कॉटन मार्केट में काम ठप हो गया है क्योंकि महा मेट्रो को जो राशी मिलनी थी वो नहीं मिल रही है महा नगर पालिका और नाकपूर सुधार प्रण्यास पर महा मेट्रो को अब तक 555 करोड रुपए का भुकतान नहीं किया गया है जिसका असर मेट्रो के कारियों पर दिखने लगा है मेट्रो के लिए इंदोरा और कॉटन मार्केट स्टेशन काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों ही घनी आबादी वाला क्षेत्र है और मुख्य मार्ग में है बताया जाता है कि धन की कमी के कारण दोनों स्टेशनों पर काम रुका हुआ है चानकारों ने बताया कि दो शहरी स्थानिय निकायों नाकपूर नगर निगम महानगर पालिका और नाकपूर इंप्रूव्मेंट ट्रस्ट ने नाकपूर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के प्रथम चरन के लिए अपने हिस्से का भुकतान महामेट्रो के स्विकृत कार्य में नाकपूर सुधार प्रण्यास और महानगर पालिका की 5% हिस्सेदारी है जो 434 करोड रुपे की है दोनों का महामेट्रो को 868 करोड रुपे का भुकतान करना है हलाकि उन्होंने अभी तक एजनसी को 555 करोड रुपे का भुकतान नहीं किया है जब तक ये दोनों स्थानिय निकाय तुरंत अपने हिस्से का भुकतान नहीं करते हैं तब तक इन दोनों स्टेशनों को पूरा करना संभव नहीं होगा महामेट्रो ने दिसंबर के अंत काम पूरा करने का लक्ष रका है महामेट्रो अपने लक्ष को पूरा कर लेगी लेकिन आने वाले दिनो में धनकी कमी के कारण सभी स्टेशनों को शुरू करना संभव नहीं होगा। उलेखनी है कि कॉंग्रेस मनपा चुनाओं में एक सदस्य एक वाट या दो सदस्य प्रभाग पद्दती से चुनाओं करवाने की मांग कर रही है। उपचुनाओं में वे भारती जनता पार्टी उम्मिद्वारों का प्रचार कर रहे है। बीजेपी उमिद्वार के साथ बैठक की उनकी तस्वीर भी सोशल मीडिया में वाइरल हुई है। जिला कॉंग्रस कमिटी ने हाल ही में कारेकारेनी के बैठक में उन्हें पार्टी से निलंबित करने का प्रस्ताव पारित किया था। भार्दिय स्वतंतरिता के अमरुत महुचसव वर्ष के तहट एक अक्टूबर को जेश्ट नागरिक दिवस के आउसर पर नाकपूर महानगरपाली का स्मार्ट सीटी और सीनियर सिटिजन काउंसल आफ नाकपूर के सयुक्त तत्वावधान में विभिन्न कारेक्रमों का आ पागुरुह में कारेक्रम होगा स्वतंतर संग्राम सेनानी सरकारी पुरसकार प्राप्त जेश्ट कलाकार सेना से निवरुत सैनिक अधिकारी कृड़ा पुरसकार प्राप्त जेश्ट नागरिक साहित्यकार सामाजिक वैद्यकियक शेत्र में योगदान देने वालों का सतक किया जाएगा इसके अलावा दोपहर साड़े तीन बजे मनोरन जनात्मक कारेकरम होंगे सुबह साथ बजे राम नगर स्थिच छत्रपती शिवाजी उध्यान में सूर्य नमस्कार स्परदा होगी उन्होंने कहा कि एक अक्टूबर को शहर के सभी सीनियर सिटिजन के लिए फ इरो माइल फ्रिडम पार्क आधी दर्शनियस थलो पर ले जाया जाएगा 75 वर्ष पूर्वदेश की सामाजिक परिस्तीतियों में कई तरह के बंदन होने के बावजुद अंतरजातिय विवाह तथा प्रेम विवाह करने वाले 75 वर्ष से अधिक उम्र की जोड़ी का भी मन पाकी और से सतकार किया जाएगा जेश्ट नागरिकों के लिए शहर के प्रत्यक जोन में स्वास्त शिविर भी लगाये जाएगे की 75 वी वर्ष गाठ है इसलिए शहर के 75 नागरिक जो 75 वर्ष की अवस्था को पूर्ण कर सके कर चुके हैं इन नागरिकों का सतकार किया जाएगा और इसमें जो स्वतंता संग्राम सेनानी हैं उन सभी स्वतंता संग्राम सेनानियों का प्रात्मिक्ता से सतकार किया किसी पदक को प्राप्त किया है उनका स्वतंता संग्राम सेनानी के बाद में उनको प्रात्मिक्ता दी जाएगी उसके पश्चात क्रीडा के छेतर में रंगमंज के छेतर में पत्रकारिता के छेतर में साथी साथ सेवा के छेतर में और वैद्ध की व्योसाय में जिन्होंने अ परिहन विभाग के माध्यम से हमारे 10 जोन हैं हमारे 10 बसे 10 जोन से अलग अलग जगे निकलेगी और यह सारी 10 बसे हमारे सीनियर शीटीजन को नाकपुर शहर के जो दर्शनी इस्थल है जिसमें दिख्षा भूमी है, नाकपुर शहर के बगीचे हैं बगीचे के साथ साथ वीवाकर नंद इस्मारक हैं इन सारी दर्शनी इस्थलो का दर्शन कराया जाएगा और उनके snacks की विवस्ता नास्ते की विवस्ता भी बसके अंदर महानगर पलिका के माध्यम से की गई है इसके अलावा छत्रपती उध्यान जो रामनगर का है वहां senior citizen के लिए सुबह के समय में सूरे नमस्कार इस परधा का आयोजन किया गया है कई बार विलंब से समरपन करने के बावजुद पहले भी 45 दिनों का emergency parole दिया गया था किन्तु अब emergency parole पर छुट्टी देने का आवेदन ठुकराय जाने पर इसे चुनौती देते हुए कैदी सुरेश बोयर ने हाई कोट पे याचिका दायर की जिस पर सुनवाई के बाद नयादीश वी एम देशपांडे और नयादीश अमीद बोरकर ने emergency कोरोना parole पर कितने कैदियों को अब तक छुट्टी दी गई कितने कैदियों के आवेदन ठुकराय गया इस संदर्ब में विस्तृत हलफनामा दायर करने के आदेश सेंट्रल जेल के अधिक्षक को दिये सुनवाई के दोरान जेल अधिक्षक द्वारा लिये गए फैसले को उचित करार देने का सरकारी पक्षक की और से प्रयास किया गया लेकिन मामले की गंभीरता को देखते हुए अधालत ने कहा कि याचिका करता की वकील बार असोसियेशन की नई सदस्य है यहाँ तक की इस व्यवसाय में नई दिखाई दे रही है अतहा यहाँ उचित होगा कि कोई वरिष्ट वकील इस संदर्ब में मदद करे हाई कोट ने अधालत में उपस्तित अधिवक्ता फिरदोस मिर्जा को अधालत मित्र बनाने की पेशकश की इसे अधिवक्ता मिर्जा ने स्वीकृत किया सुनवाई के दोरान सरकारी पक्षकी और से जिन्हें एमरजनसी पैरोल दिया गया और जिनके emergency parole ठुकराए गए ऐसे सभी मामलों पर सरकार के रुख को उचित दिखाने की कई दलीले दी गई किन्तु अदालत ने सरकारी दलीलों से असंतुष्टी जताई अधियों के अधियों को वापस लाया गया और कितने कैदियों के emergency parole ठुकराए गए इसकी जानकारी हलफ नामा में देने के आदेश जेल अधिक्षक को दिये तो वक्त होगे एक छोड़े से ब्रेक का मिलते है एक ब्रेक के बाद लाव यू दिपिका बाई सब जानना चाते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे तेस्ट तक पहुंची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है फ्लाइविल एविएशन अकाड़मी एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मैनेजमेंट ऑनलाइन फ्रोड की घटनाय तेजी से बढ़ रही है कोई भी दिन नहीं जाता होगा जब नाकपूर के किसी थाने में ऑनलाइन ठगी से संबंदित मामला दर्ज नहीं किया जाता होगा अब तो लोगों को भी लगने लगा है कि एक और सरकार अधिकाधिक ऑनलाइन प्रनाली का इस्तिमाल करने का आवाहन करती है वही दूसरी और उनके साथ होने वाली ठगी को रोकने में नाकाम साबित हो रही है इस बीच पेटियम का केवाईसी अपडेट करवाने के नाम पर साइबर ठग ने एक व्यक्ति को मामला दर्ज किया है विगत 28 मई की दो पहर अग्यात आरोपी ने नरेश के मोबाईल पर फोन किया उन्हें बताया कि भविश्य में पेटियम से ट्रांसेक्शन करने के लिए केवाईसी अपडेट करवाना होगा केवाईसी अपडेट नहीं होने पर उनके खाते का लेन देन बंद हो जाएगा नरेश ने उसे प्रक्रिया के बारे में पूछा आरोपी ने उनके मोबाईल पर एक लिंक भेजी जैसे ही नरेश ने लिंक पर क्लिक किया उनके खाते से एक लाग पचासी हजार रुपए ओनलाइन ट्रांसफर हो गए खाते से पैसे डेबिट होने का मैसेज विलने पर नरेश को धोकाधड़ी का पता चला उन्होंने बैंक से शिकायत की बैंक ने पुलीस से शिकायत करने को कहा पुलीस ने धोकाधड़ी और आईटी एक्ट के धाराओ के तहट मामला दर्च कर जांच आरंब किया है जिला परिशद और पंचायत समिती उपचुनाओ को वोटिंग को सिर्फ छे दिन बाकी है पाच अक्टूबर को मतदान होना है शासन ने चुनाओ की सारी तयारी पूरी कर ली है वही दूसरी और सभी पार्टियों और निर्दली उम्मिद्वारों का प्रचार जोरों से चल रहा है सभी पार्टी नेताओ और पदादी कारियों का OBC सीटो वाले सरकल में गाव गाव तूफानी दौरा शुरू हो गया है एक ही दिन में अने गाव को कवर किया जा रहा है जिला परिशत की सत्ता में पुनहपूर्ण बहुमत को कायम रखने के लिए जहां कॉंग्रेस पुरा जोर लगा रही है वही भाजपा भी अपनी सीटे बढ़ाने की कवायत में लगी हुई है उपचुनाओं के प्रचार के लिए ग्रामिन भागों के नेताओं ने ही कमान संभाल रखी है कॉंग्रेस के जिलाद्यक्ष राजेंद्र मुलक मंतरी सुनिल केदार का तुफानी दौरा चल रहा है वही राश्टरवादी कॉंग्रेस के जिलाद्यक्ष बाबा गुजर वह पदाधिकारियों ने पाथ सीटों में कमान संभाल रखी है शुसेना के लिए आशिश जैसवार राजेंद्र हर ने प्रचार कर रहे है बीजेपी के जिलाद्यक्ष अर्विंद गजबिये और अन्य पदाधिकारी सभी सोला सीटों पर प्रचार में लगे हुए है इनके अलावा शेकाप, आमबेटकर राइट पार्टी ऑफ इंडिया, प्रहार, वंचित बहुजन आगारी के उम्मिदवार भी इस चुनावी जंग में अपनी किस्मत आजमाने के लिए नागरिकों से वोटों की अपील कर रहे है मातर छे दिनों में पूरे जिले की सभी सीटों में आने वाले एक-एक गाव को कवर करना पार्टी नेताओ के लिए चुनावी मौसम में जिला परिशद मुख्याले में सभी पदादीकारीों के कक्षों में विरानी सी चाई हुई है बिते दो दिनों से कोई पदाधीकारी मुख्यालाय नहीं आ रहा है सब भी अपनी पार्टी के उम्मिदवारों के चुनाव प्रचार में जुटे हुए है ग्रामिन भागों से अपना काम करवाने आने आने वाले नागरिक भी फिलहाल यहां नहीं आ रहे हैं जिससे कार्याले भी सुनसान देखे जा रहे हैं सभी विभागों में शानती देखी जा रही हैं इस बीच प्रशासन ने 5 अक्टूबर को होने वाले मतदान के लिए काटोल, नर्खेट, सावनेर, कलमेश्वर, रामटेक, पारशिवनी, मौदा, कामठी, उम्रेट, भिवाप पूर, कुही, नाकपूर, ग्रामिन, वहिंगना तहसील के मतदाता अपने वोटों का उप्योग कर सके इसलिए संबंदित सरकलों में स्थानिय अफकाश खोशित कर दिया गया है कोरोना महमारी के दौरान अत्यनत आवश्यक दवा को लेकर सरकारी टेंडर भरने के नाम पर डॉक्टर के साथ हुई धोकाधड़ी को लेकर अमबाजरी पुलीस की और से मामला दर्च किया गया मामले में गिरफतारी के संभावना के चलते गिरफतारी पूर्व जमानत के लिए अंकुष महोर ने हाई कोट में याचिका दायर की इस पर सुनवाई के दोरान अदालत ते कहा कि केस पेपर्स के साथ मुंबई महानगर पालिका के दस्ता वेज तो प्रस्तुत किये गए किन्तो इनमें याचिका करता द्वारा टेंडर में हिस्सा लेने के कोई सबूत नहीं है जिस से निश्चित है केवल धोकाधरी करने के उद्देश से पुरे मामले को अंजाम दिये जाने का हवाला देते हुए नियादिश विनए जोशी ने याचिका करता को अंतरिम जमानत देने से साफ इनकार कर दिया साथी अर्जी भी ठुकरा दी अभियोजन पक्ष के अनुसार सरकारी टेंडर में हिस्सा लेने के लिए शिकायत करता डॉक्टर से याचिका करता ने 34,70,000 रुपे लिए थे याचिका करता ने डॉक्टर को कुछ फर्जी दस्तावेज भी दिखाये थे शिकायत करता मेडिकल अतिकारी अस्पताल में याचिका करता के संपर्क में आया था जान पहचान होने पर याजिका करता ने डॉक्टर से कहा कि कोरोना के इस संकटकाल में और्सेनिक अल्बम नामक दवा की भारी मांग है इसके लिए सरकार द्वारा टेंडर निकाले जा रहे है यदि डॉक्टर की इच्छा हो तो इसमें निवेश कर सकता है टेंडर मिलने के बाद इस से भारी मुनाफ़ा होने का लालज भी दिया सरकारी टेंडर का हवाला मिलने से डॉक्टर ने निवेश के लिए रकम तो दी लेकिन वापस भुक्तान नहीं हुआ अदालत ने आदेश में कहा कि केस पेपर्स के साथ प्रस्तुत बैंक दस्तावेजों के अनुसार शिकायत करता डॉक्टर की और से याजिका करता के खाते में 34,70,000 रुपे जमा किये जाने का खुलासा हो रहा है यहां तक कि मुम्मई महानगर पालिका के दस्तावेजों के अनुसार याजिका करता द्वारा टेंडर प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लिये जाने का खुलासा हो रहा है इसी तरह सरकारी पक्षकी और से कुछ दस्तावेज भी पेश किये गए जिनमें औरंगाबाद के स्वास्ते उपसंचालक के फरजी स्टाम्ट मिलने दस्तावेज प्रस्तुद किये गए जिसका बचाओ पक्षकी और से विरोध किया गया अदालत ने आदेश में कहा किया चिका करता कभी भी सरकारी टेंडर में हिस्सा लेने का इच्छुक नहीं था लेकिन इसी आधार पर उससे भारी राशी ली जिसकी छानबीन होना जरूरी है परमीट का शुलक अदा नहीं करने के कारण आटियो अधिकारी ने एक वाहन जब्त कर लिया मोटा जुर्माना होने के कारण फरियादी रकम अदा नहीं कर पाया इसी बीच जब्त किया गया वाहन आटियो परिसर से चोरी हो गया आटियो अधिकारी और करमचारियों को इसकी भनक तक नहीं पड़ी। पिडित व्यक्ती जुर्माना भर ने आटियो गया तो वाहन चोरी होने का पता चला। प्रकरन की शिकायत पुलीस से की गई। पुलीस में शिकायत दर्ज होते ही अग्यात आरोपी ने वाहन को भंडार पर छोड़ दिया। तकिया वाट भंडारा निवासी अविश फूलचंद रामटेके ने आटियो अधिकारी और करमचारियों की मिली भगत से वाहन चोरी करने का आरोप लगाया है। कोई पूछताच किये बगैर गाड़ी सीधे अमरावती रोड स्थित सिटी आर्टियो कारियाले ले चलने को कहा। अविश ने आर्टियो कारियाले में गाड़ी लगा दी। बंबोरे ने गाड़ी की चाबी जब्त कर ली और चालान भरने को कहा। उन्होंने 3200 रुपय का चालान बताया था लेकिन जब आर्टियो के क्लर के पास गए तो बताया गया कि पर्मिट नहीं भरने की वज़े से 50,000 रुपय जुर्माना भरना होगा। इतनी रकम देने में अविश और समर्थ थे। इसके बाद लॉकडाउन लग गया आर्तिक हालत और खराब हो गई। विगत 21 सितंबर को पैसे लेकर अपनी गाड़ी चुडाने के लिए आटियो कार्या ले गये लेकिन उनके गाड़ी दिखाई नहीं थी। पूछताच करने पर चाबी का बॉक्स दिखाया गया लेकिन उसमें उनकी चाबी नहीं थी। दो-तिन दिन जांच करने के नाम पर चाल मटोल हुई। आखिर 24 सितंबर को अविश ने प्रकरन की शिकायत सिताबर्डी पुलीस से की। सुमवार की शाम अविश नाकपूर से भंडारा लोट रहे थे। तभी वडोदा के रिलायंस पंप के पास उन्हें गाड़ी दिखाई दी। नंबर प्लेट बदली गई की मिली भगत से वाहन चोरी किया गया। दूरी की साइकलिंग करते हुए अभी बहुत अधिक वक्त नहीं हुआ है। उन्होंने अप्रेल 2021 में साइकल चलाना शुरू किया और एक ही महीने में 200 किलोमेटर साइकल चला ली। इससे उनका होसला बढ़ा और फिर अपनी साइकल को अपग्रेट कर अगस्त में ओडेक् इसके बाद उन्होंने रेंडोनर पर ध्यान लगाया। इसके लिए 600 किलोमेटर की दूसरी 40 घंटों के भीतर पूरी करनी होती है। रजनी ने यह कर दिखाया। रेंडोनर के बाद रजनी ने अपना अगला टारगेट भी चुन लिया। रजनी अब आईरन लेडी की तयारी करेगी। इस प्रतियोगिता में महिला प्रतिभागी को 1.9 किलोमेटर स्वीमिंग, 90 किलोमेटर साइकलिंग और 21.1 किलोमेटर ब अध्र है।